नमस्ते, हालो, आप वेलकम टू माई चैनल, मेरा नाम है साहिली दरकराथी और मैं एक आर्किटेक्ट, ओथर और लाइफ कोजू। वीडियो के टाइटल से आपने समझ ही लिया होगा कि आज हम किस बारे में बात करने वाले हैं। अपने वक्त का सही इस्तमाल। हर इंसान के पास सेम 24 गंटे हैं। हर इंसान वक्त का बंधा हुआ है। फिर भी कुछ लोग वक्त को पीछे चोड़ जाने का काम करते हैं, तो कुछ लोग वक्त के साथ छूट जाते हैं। अगर हम सब के पास equal amount of time available है, तो फिर कोई आगे तो कोई पीछे ऐसे कैसे हो जाता है। इसका एक ही साधारन जवाब है, वक्त का सदुपयोग। वक्त की कीमत करना, वक्त को value देना, क्या आप वक्त को value देते हैं। जिन्दगी में सब को अवसर मिलते हैं। हर अवसर का उप्योग करना या नजर अंदाज करना है, यह व्यक्ती पर निर्भर करता है। जिस तरह इतर अनेक अवसर मिलते हैं, उसी तरह वक्त भी एक अवसर है। आज हमारे पास कीमती वक्त उपलप्त है। जिन्दगी में कई बार ऐसे क्षण आते हैं, जिस समय वक्त की कमी ही इनसान से अच्छे बुरे काम करवाती है। उदाहरन के तौर पर किसी का रोड अक्सिडेंट हो जाए, तो उस वक्त उस जग्गा पर अलग-अलग लोग होते हैं। ज्यादा तर लोग देखने का काम करते हैं। लेकिन कोई समझदार वक्ती उस वक्त एक निर्णय लेता है। जिसके साथ दुरगटना हुई है, उसे अस्पताल लेकर जाना या उसका प्रत्थम उपचार करना इस तरह का काम करता है। अब इस उदारण में सभी लोगों का वक्त समान था, सभी लोगों की अवस्था भी समान थी। पर वक्त का सही उपयोग और समय सुचकता दिखाने का काम बहुत कम व्यक्ती कर पाए। इसी तरह जीवन में भी जादा तर लोग सिर्फ अनुभाव करने का काम करते हैं। बहुत कम होते हैं जो सही में कुछ कर पाते हैं। हमें अगर जीवन में कुछ करना है तो वक्त का सलुपयोग करना। यह बात तो सब जानते हैं कि पढ़ने से तरक्य होती है, फिर पढ़ते क्यों नहीं। यह बात तो सब जानते हैं कि वक्त सीमित हैं हमारे पास, फिर वक्त का सलुपयोग करते क्यों नहीं। आज से हम इस बात पर गौर करेंगे कि वक्त हमारे लिए रुपता नहीं है, हमें वक्त के साथ चलना पड़ता है और इसलिए हम वक्त की कत्र करेंगे। आज मुझे आपसे सुर्फ वक्त के बारे में बात करनी थी अब आपका जादा वक्त नहीं जाया करूंगी यहीं पर वीडियो समाप्त करती हूँ पर अगर आपको मेरी बात में कुछ तथ्य लगे तो इस वीडियो को लाइक, शेर और कमेंट जरूर करना अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई